इशा देओल ने अपनी गोद भराई की रस्म के साथ ही अपने पती भरत तखतानी से दूसरी बार शादी की दरसल इशा का कहना है 2012 में जब उनकी शादी हुई तब उनकी माहेमा मालिनी ने तिरुपती से पंडितों को बुला कर इस मांगलिक कारे को संपन किया था पर वो सभी पंडित क्तमिल बोल रहे थे और उनकी परिवार और दोस्तों को कुछ भी समझ नहीं आया इसलिए उन्होंने फिर से सिंधी रीती रिवाज से शादी की मुंबई के हरे कृष्ण हरे रामा मंदिर में ईशा की गोद भराई के साथ ही उनके विवासमारों का आयूजन किया गया क्योंकि भरत सिंधी है इसलिए इस बार सभी कारिक्रम को सिंधी पारंपरिक तरीके से मनाया गया इस मौके पर ईशा और भरत शादी के जोड़े में नज़र आये और उन्होंने पवित्र अगनी के तीन फेरे लिए इस फंक्षन में जया बचन रश में ठाकवे डिम्पल का पाडिया भी नज़र आई फैशन डिजाइनर नीता लूला ने इशा और भरत के ड्रेस को डिजाइन किया नीता खुद भी सिंधी है और इसलिए सिंधी ट्रीडिशनल आउटिक की उन्हें अच्छी समझ है